हेलो हेलो जी, मैं हूं Conversion पांडे, आप देख रहे हैं Freeradicalclasses। आज करेंगे एक नया Conversion. आइए जल्दी से देखते हैं आज का conversion. Benzoic acid to meta nitrobenzyl alcohol in not more than two steps. ये not more than two step का शायद सबसे डिफिकल्ट टास्क है, क्योंकि ये मुझे जहाँ तक आइडिया लग रहा है ये हो नहीं पाएगा दो स्टेप में। उसका रीज़न क्या है, आओ उसको देखने की कोशिश करते हैं। पहले मैं यहाँ पे Benzoic Acid को बना लेता हूँ। तो फिनाइल रिंग, उसके ऊपर अपना acidic group that is called benzoic acid, और यहाँ पे लिखा है Meta nitro benzyl alcohol. तो पहले बेंजाइल बना लेते हैं। तो ये हो गया फिनाइल रिंग, इसके ऊपर आप क्या लगा दो, हाँ बिल्कुल सही आपने सीखा हुआ है, सी एच टू लगा दो और उस पर अल्कोहल लगा दो, तो इसको आप क्या पढ़ोगे, बेंजाइल अल्कोहल। और इसकी Meta position कौन सी होंगी, तो that is called its meta, तो ये इसकी Meta पे हो गया nitro group. अब ये तो आसान लग रहा है दिखने में, बहुत छोटी सी चीज़ लग रही है, पर ये दो स्टेप में करना मुझे तो नहीं लगता पॉसिबल है। फिर भी हम चेकआउट करते हैं, आओ है कि नहीं है एक बार देखते हैं। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, सोचते हैं। देखो ये जो ग्रुप है पहला वाला अपना, जिसको आप बोल रहे हो Benzoic Acid, ये Benzoic Acid एक Meta डायरेक्टिंग ग्रुप है, ठीक है ना। एसिड और एसिड के सारे डेरिवेटिव्स कैसे हैं, Meta डायरेक्टिंग ग्रुप्स हैं, ठीक है ना। मतलब ये अपकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को Meta पे लगने के लिए डायरेक्ट करते हैं कि भाई मेरे Meta पे आके लगो, और यहाँ पे मैं लगाना भी Meta पे है, तो सुनने में तो बहुत आसान लग रहा है। तो बस अगर मुझे ये करना होता, क्या चीज़, इस पे एसिड डालकर, मतलब इस पे अपना एसिड कौन सा, एच एन ओ थ्री डालकर नाइट्रेशन कराना होता in presence of night sulphuric acid, तो हम इस रिएक्शन को कहते हैं भाई कि आपने नाइट्रेशन कराया है, नाइट्रेशन कराया है, नाइट्रेशन करा लिया है और आपका प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा। और नाइट्रेशन कौन सी रिएक्शन को कहते हैं, नाइट्रेशन होती है बेंजीन के ऊपर ESR, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो बहुत आराम से ये रिएक्शन होती Benzoic Acid के ऊपर, और बेंजीन का एक और एच निकलकर वहाँ पे आपका नाइट्रो लग जाता। तो कहाँ पर नाइट्रो आपका लगता, तो क्योंकि ये Meta डायरेक्टिंग है तो Meta पे नाइट्रो लग जाता और ये रिएक्शन बहुत आसान हो जाती इस तरह से। अब जहाँ तक मैंने देखा कि इसके बाद सब कह रहे हैं कि आप इस पे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या डाईबोरेन डाल दो तो ये रिड्यूस हो जाएगा और यहाँ पर आपको अल्कोहल मिल जाएगा इस तरह से। ये आपका प्रोडक्ट बन गया। यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ की जगह, सॉरी, यहाँ पे आ जाएगा सी एच टू, ये अल्कोहल बना देगा प्राइमरी अल्कोहल, क्योंकि ये, ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। ये क्या है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये आपका एसिड को किसमें कन्वर्ट करेगा, प्राइमरी अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। बिल्कुल सही है। लेकिन मैं इसके संग डाउटफुल हूँ कि ये नाइट्रो को माफ़ कर देगा, नाइट्रो का कुछ नहीं करेगा, क्योंकि जहाँ तक मैंने पढ़ा है तो अगर खाली नाइट्रोबेंजीन होता है, खाली नाइट्रोबेंजीन आप लोगे मान लो कहीं पर, और उस पर आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दो, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दो, तो ये उसको एजोबेंजीन में कन्वर्ट कर देता है। एजोबेंजीन मतलब यहाँ पर ऐसे करके ट्रिपल बॉन्ड एन और फिर इसमें बेंजीन लग जाएगा इस तरह से, ये एजोबेंजीन बना देता है। तो ये यहाँ पे नाइट्रो को कैसे माफ़ कर देगा, उसका कुछ भी नहीं करेगा या उसको रिड्यूस करके अमाइन में कन्वर्ट नहीं करेगा। तो इसीलिए मुझे इस Conversion में डाउट है कि ये दो स्टेप में ऐसे हो सकता है कि नहीं हो सकता है। और आप एसिड को रिड्यूस भी नहीं करा सकते, मतलब इसके अलावा इससे N A B H four से, क्योंकि वो एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो एसिड और एसिड के डेरिवेटिव को छूता ही नहीं है, वो सिर्फ एक ही एसिड डेरिवेटिव को छू सकता है, और वो कौन से वाले हैं आपको पता है, ऑयल हैलाइड, उनको छू सकता है, उसके अलावा वो नहीं छूता है किसी भी एसिड डेरिवेटिव को, ना ही एसिड को, तो वो यहाँ यूज़ नहीं हो सकता, सही ना। ओके, और अगर आप डाल दो दूसरा रिडक्शन के लिए, मतलब मेटल प्लस अपना हाइड्रोजन वाला ये, ठीक है ना, इसका रिडक्शन यहाँ दोगे तो तो पक्का ये नाइट्रो को उड़ा देगा, और नाइट्रोजन यहाँ, यहाँ पे कौन आ जाएगा, यहाँ पर साथ में आपका अमाइन ग्रुप आ जाएगा। दैट इज़ वाई ये दो स्टेप में होना बहुत मुश्किल है। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि पहले इसको अल्कोहल बना लें फिर कराया जाए, मतलब आप ये सोच रहे हो दिमाग में कैसा कि मैं इसका ये करा दूं, देखो दूसरा पाथ आप ये सोच सकते हो अपने दिमाग में कि सर आप पहले इस पे डालो क्या चीज़, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दो, सही है ना, तो फिर क्या हो जाएगा, पहले ही बन जाएगा क्या अपना प्राइमरी अल्कोहल। बिल्कुल सही सोचा आपने कि ये प्राइमरी अल्कोहल बन जाएगा यहाँ पर। लेकिन जैसे आपने ऊपर बोला मुझसे क्या वो वाला ग्रुप कैसा था, वो Meta डायरेक्टिंग था, तो वैसे ही जो ये बेंजाइल अल्कोहल है ना, ये कैसा ग्रुप है, ये है ortho and para directing group है, सही ना। Okay, ortho and para directing group है। तो इसीलिए अगर आप अब इस पे नाइट्रेशन कराओगे, अब नाइट्रेशन के लिए जाते हो तो आप डालते हो एच एन ओ थ्री और साथ में एस टू एस ओ फोर, तो अब आपको प्रोडक्ट क्या मिल जाएंगे, अब आपके प्रोडक्ट ही बदल जाएंगे। आपको बेंजाइल अल्कोहल तो वैसे ही मिलेगा जैसा था, लेकिन आपके पैरा पे नाइट्रो लग जाएगा या आपके यहाँ पर ऑर्थो पे नाइट्रो लग जाएगा, ऑर्थो पे नाइट्रो लग जाएगा इस तरह से। ओके, तो आपके जो डिज़ायरिंग प्रोडक्ट हैं वही नहीं बन रहे हैं, उसके यहाँ कुछ और बन रहा है। दैट इज़ वाई आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो दो स्टेप में मैंने दोनों तरीके से फॉलो करने की कोशिश करी पर ये फेल हो गया। यहाँ पर ये मैं कहूँगा ये फेल हो गया, दो स्टेप में नहीं हो पाया, ठीक है ना, मुझसे नहीं हुआ दो स्टेप में। आप देखना, कहीं ढूंढना आपको मिले तो मुझे ज़रूर बताना। ओके, आगे चलते हैं। क्या मैं इसे तीन स्टेप में करा सकता हूँ? हाँ, तो तीन स्टेप में इसको कराया जा सकता है और मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि तीन स्टेप में कैसे सोच सकते हैं। आओ देखो, देखो मैंने फिर से ले लिया अपना कौन सी चीज़, तो मैंने यहाँ पे बनाया अपना Benzoic Acid बना लिया, ठीक है ना, Benzoic Acid बना दिया। अब Benzoic Acid पे आप क्या कराओ, सिंपली सबसे पहले तो आपको नाइट्रेशन कराना ही पड़ेगा क्योंकि आपको चाहिए ही कहाँ है, Meta पे चाहिए, और ये आपका Meta डायरेक्टिंग ऑलरेडी है, तो आप इस पर Nitration की कंडीशन लगा दो। वो क्या है, एच एन ओ थ्री, वो क्या चीज़ होती है एच एन ओ थ्री, इसमें एच एन ओ थ्री आपका काम करेगा रिएजेंट का, यहाँ पे ये रिएजेंट हो गया, और आपका एच टू एस ओ फोर यहाँ क्या होता है, तो H two S O four as a catalyst work कर रहा है। और मैंने ऊपर ही आपको बताया ये रिएक्शन कौन सी है, Nitration, Nitration इसका नाम हो जाएगा, सही है ना, वेरी सॉरी, Nitration इसका नाम हो जाएगा और इसको कहेंगे Nitration, और क्या कहलाएगी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन इसका रिएक्शन टाइप हो जाएगा, क्योंकि आप इसमें H को हटाओगे कहीं पर से, बेंजीन रिंग पर से, जहाँ भी, अ, ये डायरेक्ट कर रहा होगा वहाँ का H हट जाएगा और उसकी यहाँ पे क्या आ जाएगा, अपकमिंग ग्रुप आ जाएगा। तो आपने ये Benzoic Acid लगा दिया, ठीक है ना, वैसे ही करते हैं ग्रुप जैसे उधर था, बदलते नहीं है, ठीक है, ऐसे लगा दिया। अब यहाँ पे Meta पे लग जाएगा क्योंकि ये Meta डायरेक्टिंग ग्रुप है जैसा मैंने आपको बताया। तो आपका बन गया ये नाइट्रोबेंजीन बन गया, सॉरी नाइट्रो, अ, Benzoic Acid बन गया। अब आप क्या करो, अब आप इसके ऊपर बिल्कुल सिंपल, आप इसके ऊपर डाल दो S O C L two, S O C L two याद करिए, पहले बता चुका हूँ एक आध वीडियो में आपको, ठीक है ना। और ये क्या होता है, थायोनिल, अब तो याद हो गया होगा आपको, थायोनिल क्लोराइड होता है अगर आप सारे Conversion देखते हुए आ रहे हो तो। और थायोनिल क्लोराइड क्या होता है, ये OH को निकाल देता है और इसके यहाँ क्या आ जाता है, खुद क्लोराइड आ जाता है, सही ना, ओके, यहाँ पे क्लोराइड आ जाएगा, ठीक है ना, ओके। तो पहले ये था Benzoic Acid, अब इसका नाम क्या हो चुका आप जानते हो, मैं पहले इसका नाम बता चुका हूँ आपको, इस कंपाउंड को क्या बोलते हैं अगर मैं नाइट्रो ना लगाऊं तो, याद करो, हाँ आपने सही बताया, बेंजोइल क्लोराइड हो जाएगा ये। अब ये बेंजोइल क्लोराइड है और इसके Meta पे क्या लगा, नाइट्रो लगा हुआ, बिल्कुल सही, तो इसका नाम हो जाएगा Meta नाइट्रो बेंजोइल क्लोराइड। आपने ये बना लिया, ठीक है ना। आपने पहले क्या कराया, पहले आपने बनाया Benzoic Acid से meta nitro Benzoic Acid. दूसरे स्टेप में आपने क्या बना लिया, दूसरे स्टेप में आपने बना लिया S O C L two thionyl chloride डालकर Meta नाइट्रो बेंजोइल क्लोराइड बना लिया। अब बेंजोइल क्लोराइड पे जैसे मैंने आपको बताया कि आप माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डालो, कौन सा, N A B H four, मतलब सोडियम बोरोहाइड्राइड। ये सिर्फ एक ही एसिड डेरिवेटिव को तोड़ फोड़ सकता है और वो कौन सा है, ऑयल हेलाइड्स हैं। ऑयल हेलाइड जो कि एसिड डेरिवेटिव है पर अच्छे लीविंग ग्रुप के साथ में लगे होने की वजह से ये उसको तोड़ पाता है, जबकि ये कैसा रिड्यूसिंग एजेंट है, ये एक माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है। अब माइल्ड वाला नाइट्रो को नहीं छू पाएगा, तो नाइट्रो वाला ग्रुप कैसा हो जाएगा, अपना नाइट्रो वाला ग्रुप सेफ हो जाएगा। अब ये इसको रिड्यूस करा देगा, तो एसिड या एसिड के डेरिवेटिव को अगर हम रिड्यूस कराते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट होंगे, इन जनरल वो प्राइमरी अल्कोहल में कन्वर्ट होके आ जाते हैं। तो यहाँ एसिड गायब हो जाएगा, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, प्राइमरी अल्कोहल देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपका आ गया प्राइमरी अल्कोहल। अब आप इसे कह सकते हो क्या, meta nitro और आपने क्या बोला था, हाँ अब ये हो गया बेंजाइल अल्कोहल, आपका डिज़ायर प्रोडक्ट आपको मिल गया। I hope आपको समझ में आ गया कि आपने तीन स्टेप यूज़ करे हैं। पहले आपने यहाँ पर कौन सी रिएक्शन कराई, पहले आप यहाँ पर ESR कराई, ESR on benzoic acid, फिर आपने क्या कराई यहाँ से यहाँ तक, फिर आपने यहाँ से यहाँ तक हैलाइड को लगाया, ठीक है ना। फिर यहाँ से यहाँ तक आपने क्या करा, फिर यहाँ से यहाँ तक आपने क्या करा, यहाँ पर आपने एक्चुअली में अगर देखो तो सिंपली आप कह सकते हो सब्सटीट्यूशन करा है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हुई है, ठीक है ना, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हुई है। और यहाँ लास्ट में आपने क्या करा दिया है, तो लास्ट में आपने रिडक्शन कराया है। तो ये तीन स्टेप में यहाँ तक आया जा सकता है आसानी से, ठीक है। ये हमारा आज का Conversion हो गया जिसमें हमने ESR लगाया, सब्सटीट्यूशन लगाया, रिडक्शन लगाया और हमने अपना desire product meta nitro benzyl alcohol बना लिया। तो मुझे तो नहीं लगता ये दो steps में हो सकता है, पर मे बी आप में से किसी को बताओ कि कैसे दो स्टेप में कर सकते हैं, तो let me know in comment section कैसे ऐसे दो स्टेप में कर सकते हैं। और जाने से पहले मेरे सवाल का जवाब देते हुए जाइएगा और जुड़े रहिए Free Radical Classes के संग।
आज का सवाल आपसे, who is the father of Ayurvedic medicine? कौन आयुर्वेदिक मेडिसिन के पिताजी हैं, आपको बताना है मुझे। और हाँ, मैं क्यों पूछ रहा हूँ ये क्वेश्चन, देखो आजकल बड़ा ही आयुर्वेदिक और हर्बल चीज़ों का ज़माना चला हुआ है, तो मैं चाहूँगा आप ज़रूर जानें कौन है इनके पिताजी, कहाँ से आई ये चीज़, इसके बारे में ज़रूर पढ़ें, अपना साइंस वाला दिमाग खोल के रखें और Conversion पांडे के साथ Free Radical Classes पे आते जाते रहें। Thank you so much, tata, bye bye.